फ्रेंड्स, स्वागत है आपका STUDY WITH MATH पर। फ्रेंड्स, आपके एग्जाम से रिलेटेड जो एक इम्पोर्टेंट नोटिस आया उस नोटिस को दिखाने के पहले मैं आपको बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट हमारे पास कमेंट करते थे, सर जो है तो मैं कहां से टेस्ट सीरीज परचेस करूं जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो और काफ़ी सस्ती मिल जाए। तो फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आप यदि जो है तो PARIKSHA APP की जो है तो आप टेस्ट सीरीज परचेस करते हैं तो फ्रेंड्स आपके लिए काफ़ी कम रेट में उपलब्ध है। मैं आपको बता दूं, बाकी आप कोई भी टेस्ट सीरीज परचेस करते हैं उसमें आपको जो है तो तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये देना पड़ता है, लेकिन आपको मैं बता रहा हूँ ये ओनली आपके लिए वन सिक्सटी एट रुपये में PARIKSHA APP की टेस्ट सीरीज मिल रही है, वो भी NTPC या ग्रुप डी आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। अब इस टेस्ट सीरीज को आपको एक परचेस करना है और वहाँ पर आपको कूपन कोड क्या अप्लाई करना है, S T D M forty. यदि आप बिना स्पेस के ये कूपन कोड अप्लाई करते हैं तो आपको जो है तो उसमें फोर्टी परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और इस टेस्ट सीरीज को आपको कैसे परचेस करना है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप PARIKSHA APP, app को इंस्टॉल कर सकते हैं, इसको परचेस करना है वो भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ। तो आइए मैं आपको दिखा रहा हूँ आप जो है तो इस टेस्ट को कैसे परचेस कर पाएंगे। फाइनली फ्रेंड्स, जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके लिए जो है तो PARIKSHA APP डाउनलोड करने के लिए आएगा। वहाँ से फ्रेंड्स आप उसको डाउनलोड कर लेंगे। मेरे में पहले से ही डाउनलोड है तो मैं आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ आप जो है तो इस कोर्स को कैसे परचेस कर पाएंगे। उसके लिए आपको फ्रेंड्स आपका जब डाउनलोड हो जाएगा तो उसके पास कुछ इस तरह से आपके पास आएगा। वहाँ पर फ्रेंड्स आप जो है तो यहाँ पर से आप रेलवे की कैटेगरी के चूज करेंगे। आपको आना है यहाँ पर देख सकते हैं आपके लिए यहाँ पर टेस्ट दी हुई है NTPC current affair group D. तो आपके लिए क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पर जो आप यदि NTPC के लिए परचेस करना चाहते हैं या फिर ग्रुप डी के लिए, वहाँ पर आप टच कर दीजिए। मान लीजिए मैं NTPC के लिए परचेस करना चाहता हूँ तो आप यहाँ पर हम टच कर देंगे NTPC के लिए। फिर इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपके फ्री में जो डेमो टेस्ट हैं, दो डेमो टेस्ट हैं, आप ये देखना चाहते हैं कैसा टेस्ट है तो यहाँ से आप फ्री डेमो टेस्ट दे सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको जो ये बाकी बचे हुए टेस्ट हैं इनको टेस्टों को आपको देने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको इनको परचेज करना होगा। आपके लिए जो ये टेस्ट रहेंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेंगे। यदि आप यहाँ पर देख रहे हैं आपके लिए जो ये टेस्ट है टू सेवेंटी नाइन रुपये का दिख रहा है, लेकिन आप जैसे ही यहाँ पर कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो वो आपके लिए जो है वो वन, वन सिक्सटी एट का हो जाएगा। देखिए इसको आप परचेस कैसे करना, आपको यहाँ पर क्या करना है, क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पर देखिए कूपन कोड अप्लाई करने के लिए मांग रहा है। यहाँ पर आपको क्या लिखना है आप देखिएगा, यहाँ पर आपको कूपन कोड फ्रेंड्स लगाना है, क्या कोड लगाना है आप देख सकते हैं S T U D by M forty. आप जैसे इस कूपन कोड को लगाने के बाद यहाँ पर अप्लाई आप कर देंगे। तो आप जैसे ही अप्लाई करेंगे तो कूपन कोड अप्लाई आप देख सकते हैं आपका जो ये चार्ज है वो वन सिक्सटी एट रुपये में आ चुका है। तब इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप जो है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा। अब आपको कैसे इसको लेना है, यूपीआई से, पेटीएम से, भीम से या डेबिट कार्ड से, आप जहां से भी लेना चाहते हैं। आप ये पेटीएम से लेना चाहते हैं तो पेटीएम पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आएगा और आप जो है तो पेमेंट कर देंगे और आप इस टेस्ट को यहाँ से परचेस कर पाएंगे। तो फाइनली फ्रेंड्स इस टेस्ट को आप परचेस कर सकते हैं, काफ़ी कम रेट पर है। और टेस्ट में आपको जो है तो क्या कूपन कोड लगाना है याद रखिएगा, S T U D by M forty.
यहाँ पर आपको कोई भी स्पेस नहीं देना और सभी को कैपिटल लेटर में लिखना। फ्रेंड्स, मैं बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट के हमारे पास कमेंट आ रहे थे कि सर जो है तो हमारा NTPC का या फिर जो मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का है वो एडमिट कार्ड किस दिन से निकलेगा। तो फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आपको भी पता होगा कि आपका जो मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम होने वाला है वो 15 दिसंबर से 18 दिसंबर 2020 के बीच चलने वाला है। यदि इसमें वैकेंसी देखा जाए तो एक हज़ार छः सौ तिरसठ है और एक लाख तीन हज़ार जो है इस पर अप्लीकेशन किया गया है। फाइनली फ्रेंड्स, यदि मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी की बात की जाए तो यहाँ पर बहुत ही कम मात्रा में एप्लीकेशन किए गए हैं, इसलिए मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। यहाँ पर देखते हैं, आप बात करते हैं NTPC की, तो NTPC के दिए आप एग्जाम देखते हैं तो वो आपको एग्जाम 28 दिसंबर से जो है तो आपका मार्च तक पूरा मार्च चलने वाला है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है 28 दिसंबर टू एंड ऑफ मार्च। यदि यहाँ पर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है, एक करोड़ छब्बीस लाख जो है तो अप्लीकेशन किए गए हैं और पैंतीस हज़ार दो सौ आठ वैकेंसी है। ये देखा जाए नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी है, इसमें आपकी जो सी एन नंबर है zero one two zero one nine S M goods guard officer clerk commercial cum cum typist, इन जो है तो इनके लिए जो है तो ये वैकेंसी निकाली गई है। और आपका जो नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो आपका लेवल वन जो आपकी ग्रुप डी की आती है, इसमें देखा जाए तो एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर सबसे ज़्यादा मात्रा में पद अप्लाई किए जो यहाँ पर हैं। और यदि मात्रा में देखा जाए फॉर्म में NTPC की अपेक्षा लगभग ग्यारह करोड़ जो है तो यहाँ पर कम स्टूडेंटों ने फॉर्म अप्लाई किया है। इसका जो है तो सीबीटी एग्जाम होने वाला, वो सीबीटी एग्जाम जो है तो अप्रैल में स्टार्ट हो जाएगा और जून 2021 तक चलने वाला है। फाइनली फ्रेंड्स क्या है कि मैं आपको बता दूं, रेलवे ने एक जो है तो नोटिस भी जारी किया था, आपने भी उस नोटिस को देखा होगा, उस पर मैंने भी वीडियो बनाया था कि आपका जो रेलवे का एग्जाम चलने वाला है वो जून 2021 के पहले जो है तो ख़त्म कर लिया जाएगा। तो उसी से रिलेटेड जो है तो रेलवे अपने कामों पर बिल्कुल आगे बढ़ रहा है। तो आपका जो एडमिट कार्ड है, अब वो एडमिट कार्ड कब तक जारी किया जाएगा, इसके रिगार्डिंग क्या है फ्रेंड्स, रेलवे ने जो है तो एक नोटिस भी जारी किया था, मैं आपको उस नोटिस को दिखा रहा हूँ आपका जो एडमिट कार्ड है वो किस दिन जारी किया जाएगा। फाइनली फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपके सामने जो नोटिस है वो ओपन हो चुका आ चुका है। Government of India ministry of railway recruiting board, ये आपका जो नोटिस आया गया था, ये नोटिस आपके आरआरबी इलाहाबाद और आरआरबी भोपाल के ऑफिशियल वेबसाइट पर आया था। ये 30 अक्टूबर को नोटिस जारी किया गया था, railway chairman railway recruiting board. अब यहाँ पर साफ तौर पर यदि आप देखा जाए तो यहाँ पर डायरेक्टली बताया गया कि आपका जो है तो एडमिट कार्ड वो कब से आएगा। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आपके लिए बताया गया the link viewer that exam city and date downloading of travelling authority of S C S T. यहाँ पर डायरेक्टली बताया गया जो आपके लिए ट्रेवलिंग पास है एस सी और एस टी कैंडिडेटों के लिए, वो आपके एग्जाम से 10 दिन पहले, मतलब फ्रेंड्स आपका जो मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का है वो ट्रेवलिंग पास आपका यह देखा जाए तो 5 दिसंबर से जो है तो अपलोड होने लगेगा और जो है तो 5 दिसंबर से आपको पता चल जाएगा कि आपका मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी के एग्जाम जो 15 का है या फिर आपका 16 या 17 या फिर 18 जो है तो दिसंबर को आयोजित किया जाएगा।
अठारह दिसंबर वालों को जो है तो उनको पता चलेगा आठ दिसंबर को। तो आप फ्रेंड्स यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर डायरेक्टली देख सकते हैं कि आपका जो ई कॉल लेटर मतलब एडमिट कार्ड के लिए जो आपकी डेट आएगी, जिस दिन आपका एग्जाम रहेगा उससे चार दिन पहले, मतलब कहने के यदि आपका पंद्रह तारीख का एग्जाम है तो आप ग्यारह तारीख से अपना ई कॉल लेटर जो है तो मतलब एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और आपका जो ट्रेवलिंग पास है वो आप एग्जाम से दस दिन पहले अपलोड कर सकते हैं। फाइनली फ्रेंड्स आपके लिए जो यहाँ पर फाइनली ये निकल कर आ रहा है, आपका जो एनटीपीसी का एग्जाम होने वाला है उसके लिए जो आपका एडमिट कार्ड आएगा तो वो एडमिट कार्ड जिनका 28 दिसंबर को एग्जाम है वो 24 दिसंबर से जो है तो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। इसके अलावा आपके जो आपका जो मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी के वो 11 दिसंबर से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। और जिन स्टूडेंटों का एडमिट कार्ड नहीं निकल रहा है उन्हें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको बता दूं जिनका आपका जो एनटीपीसी का एग्जाम है वो लास्ट मार्च तक चलने वाला है। जिनका मार्च में इस एग्जाम होगा उनका जो है तो एडमिट कार्ड एग्जाम के चार दिन पहले आएगा। और फाइनली आपका किस डेट को एग्जाम है ये इस स्टूडेंटों को दस दिन केवल पहले पता चलेगा। दस दिन पहले मतलब आपका एग्जाम किस दिन है वो आप केवल दस दिन पहले ही पता कर पाएंगे। इसलिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अपनी प्रिपरेशन को जितनी तगड़ी कर सकते हो उतनी तगड़ी करिएगा, क्योंकि आपका एग्जाम कब होगा ये केवल आपको दस दिन पहले ही पता चलेगा। क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंटों का एग्जाम अट्ठाईस से ही स्टार्ट होगा, कुछ स्टूडेंटों का जो है तो आपका जनवरी में होगा, कुछ का फरवरी में होगा, और जो काफ़ी लकी हैं उनका जो है तो मार्च में होगा, और वो फाइनल काफ़ी अच्छा टाइम मिलेगा वो सिलेक्शन लेने के लिए। तो आप फ्रेंड्स क्या करिए, आप प्रिपरेशन को ध्यान रखिए। यदि आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट अपडेट के साथ। STUDY WITH MATH one.